हेलो स्टुडेंट्स प्रेप्रेशन सर्किल चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज हम एंसियार्टी क्लास 11 का चैप्टर एलबर्ट आइंस्टीन एट स्कूल लेटेन बाय पैट्रिक प्रिंगल को पढ़ेंगे और इसको समझेंगे चलिए स्टार्ट करते हैं अलबर्ट आइंस्टीन 1879-1955 इस रिगार्ड़ेश्ट फिजिस्ट आप सिंस न्यूटन अलबर्ट आइंस्टीन 1889 से 1905 तक एक महांतम फिजिस्ट के रूपमन को जाना जाता है न्यूटन के बाद in the following extract from the young Einstein the well known biographer Patrick Pringle described the circumstances which led to Albert Einstein expulsion from German school इस extract में शेप्ट को लिया गया है वेल नौन बायोग्राफर patrick Pringle एक बहुती प्रस्चित बायोग्राफर है पैट्रिक पिंगल उन्होंने यहाँ पर उन प्रस्थितियों का वर्णन किया है जिसमें Albert Einstein को एक जर्मन स्कूल में जिसमें वो पढ़ा करते थे वहाँ से निकाल दिया गया था चलिए स्टार्ट करते हैं इतिहास के टीचर ने Einstein से पूछा परशिया वालों ने वाटरलू में कौन से बर्शियों फ्रांसिसियों को हराया था आइडोंट नो सर वाइडोंट यू नो यू है बीन टोल इट ओफन टाइम श्रिमान जी मुझे पता नहीं Einstein ने उतर दिया श्रिमान जी मुझे पता नहीं तुम्हें क्यों नहीं पता ये बात तुम्हें कई बार बताई जा चुकी है I must have forgotten मैं वश्ची भूल गया हूंगा Did you ever try to learn? asked Mr. Baroon श्रिब्राउन ने पूछा क्या तुमने कभी याद रखने का प्रत्न किया है? No sir, Albert replied with his usual unthinking honesty, why not? नहीं श्रिमान जी, Albert ने अपनी सामान ने अविच्रित इमानदारी से कहा क्यों नहीं? I can't see any point in learning dates, one can always look them up in a book मुझे तारीख याद करने में कोई तुक दिखाए नहीं देता है उन्हें जब चाहूं किसी पुस्तक में देखा जा सकता है Mr. Brown was speechless for a few moments कुछ पलों तक श्री Brown अवाक रहे गए You amaze me Einstein, he said at last Don't you realize that one can always look most things up in books That applies to all the facts you learn at school Einstein, तुम मुझे चकित कर रहे हो उसने अंत में का क्या तुम यह महसूस नहीं करते हो कि कोई भी व्यक्ति बहुत से तत्यों को हमेशा पुस्तकों में देख सकता है यह बात उन सभी तत्यों के उपर लागू होती है जो तुम स्कूल में सीखते हो Yes, sir हाँ, श्रीमान जी Then I suppose you don't see any point in learning facts तो मुझे समझना चाहिए कि तत्यों को समझने में तुम्हें कोई चीज नहीं आती है Frankly, sir, I don't, said Albert इस पश्ट बात यही है श्रीमान जी मुझे तुक नहीं नजर आती है Albert ने कहा Then you don't believe in education at all तो फिर आपको आपका सीखने में तनिक भी विश्वास नहीं है Oh, yes, sir, I do I don't think learning facts is education जी हाँ, sir ऐसी ही बात है मेरे विचारमत अथ्यों को सीखना ही सिख्षा नहीं है In that case, said the history teacher with heavy sarcasm Perhaps you will be so kind as to tell the class the Einstein theory of education फिर तो इतिहास के अध्यापयाने कटोर कटाक्ष करते हुए कहा शाय तुम दिया करके कक्षा को सिख्षा के Einstein सिद्धानत के बारे में बताओगे Albert flushed I think it's not fact the matter but ideas, he said Albert अवेश में आ गया मेरी विचार में तत्यों का नहीं बलकि विचारों का मूले होता है वह बोला I don't see the point in learning the dates of battles or even which of the armies killed more men I would be more interested in learning why those soldiers were trying to kill each other युद्धू की तारिकों को तथा कौन सी सेनाओं ने अधिक विक्ति मारे की विशह में जानने में मुझे कोई तुक नजर नहीं आती है मुझे इस बात इस तत्य को जानने में अधिक रुची होगी कीवे सेनाओं एक दूसरे को मारने में क्यों रुची ले रही थी That's enough Mr. Brown's eyes were cold and cruel ये काफी है Shree Brown की आखे थंडी और कुरुद्ध हो गई We don't want a lecture from you Einstein You will stay in for an extra period today Although I don't imagine it will do you much good I wouldn't do the school any good Either you are a disgrace I don't know why you continue to come हमें तुम्हा लेक्चर नहीं चाहिए Einstein आज तुम्हें एक period अधिक डुगना पड़ेगा हलांकि मेरे विचार में उससे तुम्हें कोई फाइदा नहीं पहुचेगा इससे स्कूल का भी फाइदा नहीं होगा तुम्हें कलंक हो मैंने समझता कि तुम्हें स्कूल की सुद्धेश से आते हो It's not my wish sir Albert pointed out इसमें मेरी मर्जे नहीं चलते Albert ने संकेत किया Then you are an ungrateful boy and out to be as him of yourself I suggest you ask your father to take you away तो तुम्हा अपने उपर शर्म आनी चाहिए मैं सुझाओ देता हूँ कि तुम्हें अपने पिता से कह दो कि तुम्हें स्कूल से निकाल ले Albert felt miserable when he left school that afternoon not that it had been a bad day most days were bad now anyway but because he had to go back to the hateful place the next morning Albert अत्यादिक दुखी महसूस कर रहा था जब उस दिन दुपहर बाद बाद से लोटा इसलिए नहीं कि बाद दिन बुरा रहा हलांकि बहुत से दिन उसके लिए बुरा हुआ करते थे परंतुज इसलिए कि अगली सुभा उसे घणा जना के स्थान अर्था दोबारा स्कूल में जाना पड़ेगा उसकी केवल यह इच्छा थी कि उसके पिता उसे स्कूल के हटा लें परंतु ऐसा उनसे पूछने में भी कोई तुक नहीं थी उसे पता था कि उसके पिता का उत्तर क्या होगा उसे उस समय तक ठहरना पड़ेगा जिस समय तक उसे डिप्लोमा नहीं मिलता गोईंग बैक तो इस लॉजिंग्स दिद नॉट चीर हिम अप His father had so little money to spare the Albert, had been found a room in one of the poorest quarters of Munich He did not mind the bad food and lack of comfort or even the dirt and squelor अपने निवास पर पहुशने के बाद उसे तसली नहीं हुए अलबर्ट के पिता के पास कम पैसे थे इसलिए अलबर्ट को म्यूनिक के सरवादिक निर्धन घटिया कॉटरों में उसके लिए कमरा दिलाया गया वह घटिया भोचनाओ आराम के अभाव की या गंदिगी और मेलेपन की जिंता नहीं करता था परंतु वह गंदी बस्तियों की हिंसाओं से डरता था उसकी ग्रह स्वामी नी बकान मालकिन नीमत रूप से अपने बच्चों को पिटा करती थी और प्रतेक शनिवार उसका पती शराप पी कराता था और उसकी प्टाई किया करता था बट एट लिस्ट यू है वेव रूम आप यूर ओर ओन विच इस मोर देन आई कैन से सेड यूरी वेन ही काल राउंड इन दा इवनिंग लेकिन कम से कम तुम्हारा पास अपना कमरा तो है जो मैं कहना चांगा कि बहुत है यूरी नहीं उत्तर दिया जब शाम को वे उससे मिला एट लिस्ट यू लिब अमंग सिविलाइज्ट हीवन बिंग्स इवन इफ दे आर आल पूर इस्टिनेंट सेड अलबर्ट कम से कम तुम सब भ्यक्तियों के बीच में रहते हो हाला कि वे सभी निर्धन बिद्ध्यारती हैं अलबर्ट बोला वे सभी सब नहीं हैं यूरी ने उत्तर दिया क्या तुमने बह बात नहीं सुनी कि पिछले सब था उनमें से एक के द्वन्द युद्ध्यु में हत्या कर दी गई थी and what happens to the one who killed him और उस हत्यार के साथ क्या बीती होगी nothing of course he is even proud of it his only worry is that the authorities have told him not to fight any more duels he is upset about this because he hasn't a single scar on his face to wear for the rest of his life as a badge of honor कुछ भी नहीं बलकि उसे इस पर गर्व है उसकी एक ही चिंता है कि अधिकारियों ने उसे और अधिक द्वन्द युद्ध करने से मना कर दिया है वह इसके लिए व्याता हो लेकिन कि उसे सम्मान के प्रतीक के रूप में अपने बाकी जीवन हैतु धरान करने के लिए अपने चेहरे पर एक भी गाव का चिंद नहीं है आख, exclaimed Albert, and these are the students, well you will be a student one day अफसोस, Albert ने विश्मित होकर कहा, Albert यही विद्ध्यारती है आख, exclaimed Albert, and these are the students, well you will be a student one day, said Yuri अफसोस, Albert ने विश्मित होकर कहा, Albert यही विद्ध्यारती है, ठीक है, तुम भी एक दिन विद्ध्यारती बनोगे, Yuri बोला I doubt it, said Albert, glumly, I don't think I will ever pass the exams for the school diploma मुझे शक है, Albert ने उदासीन भाव से कहा, मेरे विचार में मैं कभी भी स्कूल का डिप्लोमा प्राप्त नहीं कर सकूँगा He told his cousin Elsa the same next time she came to Munich, normally she lived in Berlin where her father had a business अगली बार जब उसकी Elsa नामक चचेरी बहन म्यूनिक में आई तो उसने उसे वही बात बताई सामाने रूप से वहे बर्ली में रहा करती थी, जहां उसके पिता ब्यापार किया करते थे I am sure you could learn enough to pass the exams Albert, if you tried she said I know lots of boys who are much more stupid than you are who get through, they say you don't have to know anything, you don't have to understand what you are taught just be able to repeat it in the exams मुझे निश्चा है Albert कि परिक्षा को pass करने के लिए तुम काफी कुछ सीख सकते हो, यदि तुम प्रियास करो वह बोली मैं बहुत सारे वैसे लिड़कों को जानती हूं जो तुम से कहीं अधिक बुद्धू हैं और pass हो जाते हैं ऐसा कहा जाता है कि तुम्हें कुछ भी याद नहीं करना पड़ेगा जो कुछ तुम्हें पढ़ाया गया है वह भी तुम्हें समझना नहीं पड़ेगा कि बढ़ परिक्षा में उसे दोराने लिखने के योगी बन जाओ यही समूची परिशानी है मैं अलबर्ड बोला चीजों को जुबानी याद करने में मैं सक्षम नहीं हूँ यू दोंट नीड तो बी गुड़ एट अनी वन कैन लर्न लाइक पैरड तु जस दोंट ट्राई एंड यट आई आलवेश सी यू विद ए बुक अंडर यूर आर अड़ेट इल्सा वाट इस दा वन यू आ रीडिंग ए बुक ऑन जियोलोजी आपको उसमें सक्षम होनी की अवजक्ता नहीं है तोती की भाती कोई भी रट सकता है तुम केबल प्रयास नहीं करते हो फिर भी देखता हूं तुम हमेशा अपनी बाजूओं बगल में पुस्तक लिए होते हो इल्सा कहती गए कौन सी पुस्तक जो तुम पढ़ रहे हो कि हैव हार ली एनी साइंस अट स्कूल देन वाई आर यू स्टूइंग इट बिकॉस आई लाइक इट इसेंट गुड़ इनफ दीजन एल्सा साइड भूवग्यान चट्टाने और वस्तू है क्या तुम उन्हें सीखते हो नहीं हमारे स्कूल में लेशमात भी विग्यान नहीं पढ़ाया जाता है फिर तुम उसे क्यों पढ़ रहे हो यूँकि यह मुझे पसंद है कि यही कारण काफी अच्छा नहीं है you are right of course Albert she said but it wouldn't help with your diploma Elsa ने आहां भरी तुम निसंदे ठीक हो Albert भै बोली पुरंत इस से तुमाय डिप्लोमा में कोई सहता नहीं मिलेगी apart from books on science his only comfort was music and he played his violin regularly until his land lately asked him to stop विज्ञान के पुस्तकों के अलावा उसे केवल संगी से सुकून मिला करता था और वह उस समय तक अपनी सारंगी बजाता रहता था जब तक उसे बंद करने के लिए उसकी मकान मालकी नहीं कहती थी यह रोया पीटी मुझे घवराट देती है वै बोलती थी इस घर के भीतर बच्चों के रुलाहाट का पहले ही अत्यादिक शोर होता है Albert was tempted to point out that most of the time it was she who made them howl but he decided it was better to say nothing Albert यह बताने के लिए लाइत हो गया कि अधिकान समय बैस स्वेम उन्हें चीखने के लिए बाद करती है लेकिन उसने एंडलिया कि इस विशे में मौन रहना ही श्रेसकर है I must get away from here he told Uri after six months alone in Munich it is absurd that I should go on like this in the end it will turn out I have been wasting my father's money and everyone's time it will be better for all if I stop now मुझे यहां से अवश ही चले जाना जाईए जब बैच्छे माईने अकेला इम्यूनिक में रह चुका था तब उसने यूरी को बताया यह बेतों की भद्धी बात रहेगी यदि मैं इस प्रकार चलता रहा अंत में यही प्रणाम होगा कि मैं अपने पिता के पैसे को नश् यूरी आस्क्ट और तब तुम क्या करोगी यूरी ने पूछा आई डोंट नो इफ़ गो टो मिलान आइं अफरेड माई फादर विल सेंड मी बैक अनलेस इस आइज ग्लीम्ट विदे सदेन आइडिया यूरी दू यू नो अनी फ्रेंडली डॉक्टर मुझे पता नहीं य यूरी क्या कोई डाक्टर तुम्हारा दोस्त है I know a lot of medical students and some of them are friendly said यूरी डॉक्टर No, I have never had enough money to go to one, why? मैं बहुत से डाक्टरी विद्यारतियों को जानता हूं और उनमें से कुछ मेरे मित्र है यूरी बोला डाक्टर नहीं किसी डाक्टर के पास जाने के लिए हैं कभी भी कि मेरे पास परियाप्त पैसे परियाप्त पैसा नहीं था क्यों सपोस सेड अलबर्ट that I had a nervous breakdown सपोसे डाक्टर वूट से इट इस बैट फॉर मी तो गो तो स्कूल and I need to get right away from it मानो अलबर्ट ने का कि मेरा मस्तिक्ष घात होता है मानो एक डाक्टर कहता है कि मेरे लिए कुक्ति पाने के आवशक्ता है I can't imagine a doctor saying that said Yuri I must try said Albert to find a doctor who specializes in nerves मैं कलपना नहीं कर सकता हूंकि डाक्टर वैसा कह देगा यूरी बोला मुझे अवश्य कोशिश करनी चाहिए अलबर्ड बोला किसी वैसे डाक्टर को ढूनू जो मास पेश्यों का विशेशक हो There are plenty of them Yuri told him he hesitated for a moment and then added either reluctantly I will ask some of the students if they know one if you like ऐसे बहुत से हैं Yuri ने उसे बताया कोई पल भर हिजकता रहा और फिर कुछ अनिच्छा से कहता गए यदि तुम पसंद करो तो मैं कुछ विद्ध्यार्चियों से पूछ लोगा शायद बे किसी उस प्रकार के डाक्टर को जानते हूं Will you? Oh, thank you Yuri, Albert's eyes were shining. Wait a moment, I haven't found one yet. Oh, but you will क्या तुम धूंद लोगे? अरे तुम्हारा धन्यवाद Yuri, Albert की आंके चमक नहीं थी पल भर प्रतिक्षा कीजिए, मुझे अभी तक कोई वैसा डाक्टर नहीं मिल पाया है. अरे परंद तु मुझे मिल जाएगा And if I do, I don't know if he will be willing to help you. He will, he will. Declared Albert, I am going to have a real nervous breakdown to make it easier for him. He laughed merrily और यदि मुझे मिल भी जाएगा तो पता नहीं भै तुम्हारे मदद करने का इच्छुक होगा या नहीं, वह अवश ही ही करेगा Albert ने घोशड़ागे, मुझे वास्त में मनो विज्ञाने शिलता होने वाली है, ताकि उसके लिए सारा काम अधिक आसान हो जाए वह प्रसंद मुद्रा में हस पड़ा I have never seen you looking less nervous, remarked Yuri A day or two at school will soon put that right, Albert assured him मुझे तुम कभी भी इससे कम शितिन नहीं दिखाए पड़े है, Yuri नि टिपनी की स्कूल में एक या दो दिन और अधिक रह गया हो, तो वह तुरंद उसे ठीक कर देगा अलबर्ट ने उसे आजवाशन दिया, certainly he had lost his high spirits when Yuri saw him next I can't stand it any longer, he said I really shall have a nervous breakdown that will satisfy the doctor वास्तव में भाई अपने उससा को खो बैटा था, जब Yuri उससे अगली बार मिला मैं इसे अधिक सायन नहीं कर सकता हूँ, उसने कहा, मुझे सच में मनुवे ज्यानेक शिचलता हो जाएगी इससे doctor संतुष्ट हो जाएगा तो उससे बनाए रखिये, Yuri बोला, मैंने तुमारे लिए doctor ढूंड लिया है तुमने ढूंड लिया है, अलबर का चेहरा जगमगा गया, अरे बहुत अच्छा रहा, मैं उससे कब मिल सकता हूँ, मैंने तुमारे लिये कल शाम की नियुक्ति ले लिया है, यूरी बोला, उसका पता है, उसने अलबर के लिये कागश का एक पुर्जा दे दिया, doctor अन्रेस्ट वील, क्या भाई, मैंनो विग्यानिक रोगों का विशेशक है, अलबर ने पूछा not exactly, यूरी admitted, as a matter of fact, he only qualified as a doctor last week, you may even be his first patient, you know him as a student then, I have known Ernst for years, यूरी hesitated for a few moments, he is not a fool, he warned Albert, what do you mean, यथात सच रूप में नहीं, यथात रूप में यूरी ने सुकार किया, वास्तम में उसने पिछले सब्ताही डाक्टरी की योगिद्या का प्रमनापत्र प्राप्त किया है, वो सब्ताही कि तुम ही उसके पहले मरीज हो, तो आप उन्हें तबी से जानते हैं, जब वे विद्ध्यारती थे, मैं अन्रेस्ट को वर्षों से जानता हूं, यूरी कुछ छणों तक हिच्किताता रहा, मैं मुल्क नहीं है, उसने Albert को सचेत किया, तुमारे कहने का मतलब क्या है? इस दोका देने का प्रियास नहीं करना, जब इतना ध्यान रखना, उससे साफ सा बता देना, परन्तु जो बीमारी का बहाना मत करना, यह मत समझ लेना कि तुम किसी को दोका दे सकते हो, यूरी बोलता चला गया, तुम पूरे विश्व में सरवादिक जोटे वेकती हो, अलबर्ट ने अगला दिन अलबर्ट अगला दिन ही विचारने में लगा दिया कि वह डाक्टर को क्या बताए, कि उसकी न्युक्ति का समय, अपॉन्मेंट का समय नजदीक आ गया, तब तक वह इस विशह में इतना अधिक चिंतित हो चुका था कि बास्ता में शितिल हो गया था, अगला दिन ही विचारने में लगा दिया कि डाक्टर को क्या बताए, कि उसकी अपॉन्मेंट का समय नजदीक आ गया, तब तक वह इस विशह में इतना अधिक चिंतित हो चुका था कि विवास्ता में शितिल हो गया था, I don't really know how to describe my trouble, Dr. Veele, he began, don't try, said the young doctor with a friendly smile, Yuri, has already given me a history of the case, oh what did he say? Dr. Veele, मुझे वास्ता में यह ग्यान नहीं कि अपनी परिशानियों का उल्ले किस प्रकार करूँ? Don't try, said the young doctor with a friendly smile, Yuri, has already given me a history of the case, कोशिश मत करो, नव युवक डॉक्टर ने मैं तरिपन मुसकान के साथ का, Yuri ने मुझे पहले से ही तुमारे परिशानियों की कहनी सुना दी है, ओ, what did he say? Only that you want me to think you have had a nervous breakdown and say that you must not go back to that school. Oh dear, Albert's face fell, he shouldn't have told you that, why not? Isn't it true then? यही कि तुम चाहते हो, अच्छा उसने क्या बताया है? यही कि तुम चाहते हो कि मैं यह सोचों कि तुमें मनोवग्यानिक हीसलता हो गई हो और कह दूं कि तुम फिर से उस स्कूल में नहीं जाओगे, अरे पिर यह मित्र, Albert का चेहरा गिर गया, उसे आपको यह नहीं बचाना चाहिए था, यह नहीं बताना चाहिए था. कि तुम नहीं तो फिर क्या यह सच नहीं है? हाँ, वही परशानी है, अब तुम कहोगे कि मुझे कोई बिमारी नहीं है, और तुम दुबारा मुझसे स्कूल जाने की बात कहोगे, उसके बारे में अधिक विश्वस मत हो. दक्टर बोला कि का हकीकत में मुझे पूल जिश्वास है कि स्कूल के बारे में तुम शितिल शिति में हो. परंतु इस बिश्या में मैंने आपको कुछ भी तो नहीं बताया है. आँखों को चोड़ी खोलकर अलबर्ट ने कहा, आप उसे कैसे जान सकते हैं? कि यदि तुम मनो विज्याने के नर्थिक नहीं होते हैं, तो उसके बिश्या में मुझे बिश्या बेड़ी तो नहीं होते हैं, मुझे मिलने ही नहीं आते हैं, यही कारण है, अब ड्याक्टर तुरंत बोल उठा, यदि मैं प्रमालित कर दू कि तुम्हें मनो विज्याने चितिलता है, और कुछ समय तक स्कूल में नहीं जाना है, तो तुम क्या करोगे? I will go to Italy, said Albert, to Milan, where my parents are, and what will you do there? I will try to get into an Italian college or institute, how can you, without a diploma? I will ask my mathematics teacher to give me something about my work, and perhaps that will be enough. I have learnt all the maths, very maths they teach at school, and a bit more. He added when Dr. Will looked doubtly. मैं गलित के अपने टीचर से प्रात्ना करूंगे कि मेरे काम के बारे में कोई प्रमाब पत्त दे दें, और शायद मैं काफी होगा. स्कूल में जितना गलित सिखाया जाता है, मैं मैंने सीख लिए यार, बलकि उससे भी कुछ अधिक. मैं बोलता गया, जब Dr. Will शंशायूक दिखाई पड़ा. Well, it's up to you, he said. I doubt if it will come off, but I can see you are not doing yourself or anyone else much goodbyes staying here. How long would you like me to say you should stay away from school? Would six months be all right? This is very kind of you. ठीक है ये सब आपके उपर निर्भर करता है, भैं बोला मुझे शक है कि ये कारगर भी होगा या नहीं. लेकिन मैं देख सकता हूँ कि तुम यहां ठहर कर ना आपना फायदा करते हो ना ही किसी अन्वेक्ति का. तुम क्या चाहते हो कि मैं तुम्हें स्कूल से कितने दिन का विश्राम दिला दूँ? कि अच्छे महिने का समय पर्याक्त रहेगा? यह आपकी असीम क्रपा है. अच्किन का. और फिसे सकता हूँ कि अच्छेम काूए. कि अच्छेम की तुम चाहते हैं. to a meal. He is a good friend of mine and yours too. I think Albert had no money to spare but he pretended that he had and took out to suffer. ये कुछ भी नहीं है. मैंने अपनी विद्ध्यारते जीवन समाप्त किया. इसलिए मैं समझता हूँ कि तुम कैसा मेसूत करते हो. लो डाक्टर भी उसे प्रवनापत थमा देते हैं और कहते हैं शुब भाग गये. कितने धन्राशी कुछ नहीं है. यदि तुम्हारे पास कुछ फालतु धन्राशी है तो यूरी को बजन पर आमंतित कर देना. वह मेरा प्यारा दोस्त है और तुम्हारा भी मेरे विचार में. अलबट के पास फालतु पैसे नहीं थे पर उसने बहाना बनाया था उसके पास फालतु पैसे हैं और वहे यूरी को राज के बजन पर ले गया. क्या ये आश्चर जनक बात नहीं है उसने प्रमान पत दिखा कर यूरी से पूंचा हाँ ये सुन्दर बात है यूरी सहमत हो गया. छे महीने की अबदी काफी बड़ी होती है इस प्रकार तुम सच में स्कूल को छोड़ोगे नहीं बलके यदि इस ती बिकड़ जाए तो तुम लॉट कर आ सकोगे और अपने डिप्लोमा के त्यारी कर सकोगे. I will never go back to that place. Albert assured him I am going to take this certificate to the head teacher tomorrow and that will be the end of it. मैं कभी उस स्थन पर नहीं जाऊंगा. Albert ने उसे आशवाशन दिया. मैं इस certificate को कल मुखे teacher के पास ले जाऊंगा और वहीं उसका अंत होगा. Don't forget to get a reference in writing from your mathematics teacher first. Yuri reminded him पहले अपने गलित के अध्यापक से लिखित रूप में हवाला लेना मत भूलना. Yuri ने उसे याद दिलाया. Mr. Coach willingly gave Albert the reference he wanted. Mr. Coach ने Albert द्वारा चाया हुआ परमाना पत्र उसे रजामंदी से दे दिया. Mr. Coach willingly gave Albert the reference he wanted. If I say I can't teach you anymore and probably you will soon be able to teach me, will that be all right? he asked. यदि मैं कहता हूँ कि मैं तुम्हें और अधिक नहीं पढ़ा सकता हूँ और समभा होता थोड़े समय बाद तुम मुझे पढ़ाने योगी हो जाओगे तु क्या ये कहना ठीक होगा उसने पूछा? That's saying too much, sir, said Albert. ऐसा कहना तो बहुत ज्यादा हो जाएगा, sir, Albert बोला. It is, it's only the truth, but all right, I will put it more seriously. साच बात तो यही है, परन तो ठीक है, मैं इसे अधि गंबी रूप देता हूँ. It was still a glowing reference and Mr. Kosh made the point that Albert was ready immediately to enter a college or institute for the study of higher mathematics. ये अभी भी अधिक शांदर हवाला था और Mr. Kosh ने ये संकेत दिया कि उच्च गलितियें सिक्षा के प्रापती है तु, Albert ततकाल किसी माविद्याले संस्थान में अधन के लिए तयार है. I am sorry you are leaving us, although you are wasting your time in my class, he said. मुझे अफसोस है कि तुम हमें छोड़कर जा रहा हो, हला कि तुम मेरे कक्षा में अपना समय निश्ट कर रहा हूँ, उसने कहा. It's almost the only class where I am not wasting my time, said Albert. But how did you know I am leaving, sir? केवल ही एक class है, कक्षा है, जिसमें मैं अपना समय निश्ट नहीं कर रहा हूँ. Albert बोला, प्रण तु, आपको कैसे पता चला कि मैं आपको छोड़ रहा हूँ, sir? You wouldn't have asked me for this reference otherwise. I thought you would, you had, you would wonder. अन्य था, तुम यहां से हवाला विबन नहीं मांगते हैं, मैं समोच रहता हैं, आपको आश्र होगा. There is nothing to wonder about, Einstein. I knew you were going to live before you knew yourself. इसमें कोई आश्रे की बात नहीं है. Einstein में जानता था कि दुम स्वाइम को जानने से पहले छोड़ जाओगे. Albert was puzzled. What did the teacher mean? Albert घबरा गया. अध्याब़ा के कहने का मतलब क्या है? He soon found out, before he had a chance to ask for an interview with the head teacher, he was summoned to the head's room. उसे तुरंट पता चल गया. इससे पहले कि वे head teacher से मिलने के अनुमती मांगे, उसे head teacher के कमरे में बुला लिया गया. Well, it saves me the trouble of having to wait an hour, wait an hour or to outside, he thought. अच्छा होया. इससे मुझे एक यादो घंटे तक बाहर प्रतिक्षा नहीं करने पलेगी, उसने सोचा. उसे आश्चार में पढ़ने के अब शक्ता ही नहीं पढ़े की, उसको क्यों बुलाया गया है? परंतु उसे अनाया से ये आभास हुआ कि उसे घटिया कामिया आलस के लिए दोबारा दंट दिया जाएगा. ठीक है, आप दंट से पीशा छूट जाएगा. I am not going to punish you, the head teacher said to Albert. Albert, surprise, your work is terrible and I am not prepared to have you here and longer. Einstein, I want you to leave the school now. Leave school now, repeated Albert days. That's what I said. You mean, said Albert, that I am to be expelled. मैं तुम्हे सजा नहीं देने वाला हूँ. Albert को चकित करने के लिए मुख्य टीचर बोला, तुम्हारा काम बड़ा भायानक है. और मैं तुम्हे स्कूल में और अधिक रखने के लिए तयार नहीं हूँ. Einstein, मैं चाहता हूँ कि तुम आब स्कूल को छोड़ जाओ. अब स्कूल को छोड़ जाओ. Albert ने चकाचन होकर दौर आया. यही मैंने कहा. तुम्हारा मतलब है, Albert बोला, आपका मतलब है, Albert बोला, कि मैं निश्काशत हो गया हूँ. यही तुम यही चाहते हो, तो ऐसा ही समझ लो, Einstein, मुख्य टीचर गोल मूल बाते नहीं कर रहे थे, तुम्हारे लिए सबसे बढ़िया बात ही होगी, कि अपनी इच्छा से निकल जाओ, और फिर निश्काशन का प्रश्ण ही नहीं उठेगा. But, said Albert, what crime have I committed? लेकिन Albert बोला, मैंने कौन सा अपरात किया है? Your presence in the classroom makes it impossible for the teacher to teach and for the other pupils to learn. You refuse to learn. You are in constant rebellion and no serious work can be done while you are there. कक्षा के कमरे में तुमारी उपस्तिती से अध्यापक के लिए पढ़ाना और दूसरे विद्ध्यातियों को सीखना असंबभ हो जाता है. तुमने सीखने से इंकार कर दिया है और तुम हमेशा टकराओ कि मनोदुशा में रहते हो जब तक तुम वहां रहते हो तब तक कोई गंभीर कार नहीं हो सकता. अलबर्ट फिल्दा मेडिकल स्रेटिविकेट आल्मोस्ट बर्निंगे होल इन इस पॉकेट अलबर्ट ने महसूस किया डाक्टरी प्रमाण पत्र लगवग उसकी जेम में च्छेंद कर रहा था मतलब बेकार हो गया था. I was going to leave anyway, he said. ख्हार में जाय Σ्कूल चो्रना हुआ हो Let's Q那個 Then we are in agreement at least, Einstein , the head said. For a moment, Albert Bass tempted to tell the man what he thought for him and of his school. Then he stopped himself without another word. Holding his head high, he stalked out. Shut the door after you, shouted the head. Albert ignored him. फिर कम से कम हमारे भी चम्योता हो गया है मुख्धप्र टीचर ने कहा पल भर के लिए अलबर्ट उस ज़कती मुख्धप्र टीचर को ये बताने के लिगा लाइत हो गया कि उस मुख्धी टीचर के तथा स्कूल के विशे میں उसकी राय क्या है विचार क्या थी धाड़ना क्या थी फिर उसने अपने आप पर नियंत्र कर लिया और कोई शब्द बोले बिना अपना सिर उचा करके हुए बाहर निकल गया अपने पीछे दर्वाजा बंद कर देना मुख्य टीचर ने चीक कर कहा अलबर्ट इग्नोर्ड हिम वै उस विद्याले से सीधा बाहर निकल गया जहां उसने पांच अब आगे कठोर वर्ष बिताये थे विदाव टनिंग ही सेट टू गिव इट गिव इट ए लास्ट लुक ये कुड नॉट थिंक औफ एनिवन ये वांटेट तो से गुड़ बाय तू उसकी और आख़ी बार देखनी के लिए उसने सिर भी नहीं गुमाया उसे किसी का पर ध्यान नहीं आया जिसे अलविदा कहना हो वै उस विद्याले सीधा बाहर निकल गया जहां उसने पांच हवागे कठोर वर्ष बिताये थे उसकी और आखरी बार देखने के लिए उसने सिर भी नहीं गुमाया उसे किसी का भी ध्यान नहीं आया जिसे अलविदा कहना हो इन्डीड, Yuri was almost the only person in Munich he felt like seeing before he left the town he had come to hate almost as much as the school Elsa was back in Berlin and he had no other real friends वास्तब में, Munich में Yuri ही वैसा एक व्यक्ति था इससे वै उपनगर छोड़ने से पहले मिलना चाहता था वै उस कस्पे से उतनी घणा करता था यतनी उस स्कूल से Elsa वापक Berlin आ चुकी थी और उसके अन्न कोई सच्चे मित नहीं थे गुड़बाई and गुड़़ग said Yuri when he left you are going to a wonderful country, I think, I hope you will be happier there जब वै चलने लगा तो Yuri ने उसे अलविदा और शुब भाग कहा मेरी विचार में तुम विस्मेकारी संसार में जा रहे हो मुझे आशा है, मुझे उमीद है, तुम वहाँ अधिक अच्छे रहोगे तो friends, यह chapter यहाँ पर आप खतम हो गया है अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्स्क्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक करें, शेर भी करें हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद